कोरोना नेमो की धजियां उडाती ये तस्वीरे बिहार के मोतिहारी से आई हैं जहां ये लोग वैक्सीन लेने पहुचे थे लेकिन टीका करन केंदर पर लोगों को लगाने के लिए टीका ही नहीं था फिर टीका नहीं मिलने पर मोतिहारी जिले के धाका प्रखंट के करसाहिया और बकरीहारी गाउं के लोगों ने वैक्सीन के लिए हंगामा कर दिया कोरोना टीका करन के संटर पर लोग दूर दूर से आये थे लेकिन टीका करन केंदर पर आने के बाद उन्हें कोरोना का टीका ही नहीं मिला जिससे लोग बौक लागे लोगों का गुसा इतना था कि टीका करन कर्मियों को वहां पुलिस बुलानी पड़ी इसको लेकर ग्रामेनों ने बताया कि स्तरकार की तरफ से गाउं गाउं घूम घूम कर लोगों से कोरोना टीका केंद्र पर आकर वैक्सीन लगाने को कहा गया था लेकिन जब वो लोग वहां पहुचे तो टीका ही खत्म था बहुच जाता हो गया भेखसी नहीं था वहीं मुख्य कारने हाला हो लेका लेका तो दस अदो ठोठों से मड़ा से लाया गया है तो 120 आजमी को परा है वहीं भेखसीन के लिए उपरा हमको दीजे हमको दीजे हमको दीजे यहाद चार किलो मीटर दूरी से जो जो आदमी आया दोनों गाओं में ठीका करन के लिए स्वास्तकर्मियों को 11 वैक्सीन की वाइल सरकार से मिली थी लेकिन टीका करन केंद्र पर 400 से ज़्यादा लोग टीका लेने पहुच गये इसके बाद वहाँ अफरात तफरी का माहल बन गया स्वास विभा का कहना है कि जिलिस से वैक्सीन की डिमांड की गई थी लेकिन कुछ ही टीको की डोस उन तक आई है बाद में पुलिस की मदद से मेडिकल टीम ने लोगो को शांत कराया और आश्वासन दिया कि जल्द ही उन्हें फिर से टीका मिलेगा लोग कर रहा है कि हमको दीजिए हमको दीजिए और एगारा वैक्सीन पर गया लोगो जो बाकी जो बचे हो लोग हंगामा किया है आगे क्या आपने वोगो क्या सौसक दिया हाल ही में केंद्र स्वास्त मंत्री जॉक्तर हर्श वर्धन ने वैक्सीन की कमी के दावो को नकारते वे कहा था कि कुछ राज्य जान बूच कर जन स्वास्त जैसे मुद्दे के राजनीती करन में लगे हैं लेकिन बिहार जहां इंडिये की ही सरकार है वहां कई जलों से वैक्सीन खत्म होने की खबरें सामने आ रही हैं ऐसे में आप खुधी समझ सकते हैं कि कौन राजनीती करने में कर दो